Dear student, good morning all of you. pratyogita sansar में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा अध्ययन विषय है कृषि भूगोल और इसके अंतर्गत हम अध्ययन करेंगे कृषि भूगोल की प्रकृति यानी कि nature of agriculture geography. तो कृषि भूगोल का जो संबंध होता है वो पृथ्वी सतह से संबंधित जो कृषि से संबंधित जो दशाएँ हैं या कृषि उत्पादन से संबंधित जो कारक हैं उनके विश्लेषण है, इन सभी को संबंधित है। किसी भी विज्ञान में उसकी प्रकृति की बात करते हैं तो मूलतः तीन बातें निर्भर करती हैं। एक है उसकी विषय सामग्री और एक होता है उसकी अध्ययन के उपागम या विधियाँ और उसके अध्ययन के लिए की जाने वाली जो तकनीकें हैं या विधि के साथ जिन जिन तकनीकों का या सोर्स का हम प्रयोग करते हैं, ये ये तीनों बातें बहुत ही महत्वपूर्ण रखती हैं। इन्हीं तीनों को सम्मिश्रित कर हम क्या करते हैं, उसकी प्रकृति का पता लगाते हैं। अतः कृषि भूगोल की प्रकृति जानने के लिए इन बातों पर विचार करना बहुत ही आवश्यक है। कृषि भूगोल के इन तीनों आयामों में परिवर्तन होता रहता है। समय के साथ क्या होता है, उसकी विषय सामग्री में भी परिवर्तन होता है, उपागम में भी परिवर्तन होता है और अध्ययन के लिए जो विधियाँ या स्रोत या तकनीक हम लेते हैं उनमें भी परिवर्तन होता है। तो वैज्ञानिक प्रकृति और उसके अंतर विषयक अध्ययन और विद्यार्थियों की जो क्षमता है उनमें निरंतर क्या हो रहा है, वृद्धि हो रहा है और अनुभूति में भी वृद्धि हो रहा है, जिसके कारण क्या होता है, इसकी व्याख्या में भी क्या होता है, परिवर्तन आया है। अतः इसकी प्रकृति में हम निम्नलिखित तथ्यों को सम्मिलित कर सकते हैं। तो कौन-कौन से पॉइंट है जिनको हम इनके प्रकृति के अंतर्गत रख सकते हैं या इनके स्वरूप को उसके माध्यम से प्रदर्शित कर सकते हैं। तो इसमें है आपका परिवर्तनशील कृषि भूदृश्य, ये फर्स्ट पॉइंट है जिसके माध्यम से हम क्या कर सकते हैं, कृषि की प्रकृति को प्रदर्शित कर सकते हैं। क्योंकि कृषि क्या होता है, ये निरंतर, प्राचीन समय में क्या होता था, जो कृषि होता था वो स्थानांतरित कृषि और क्या होता था, उत्पादन कम होता था। लेकिन अभी क्या हो रहा है, गहन कृषि हो रहा है, स्थिर कृषि हो रहा है, लेकिन उत्पादन क्या है, कुछ क्षेत्र में अधिक हो रहा है, कुछ क्षेत्र में कम हो रहा है। तो ये क्या है, कृषि की जो भूदृश्य है वो प्रदेश के अनुसार अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग है, जिसका सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक तीनों कारकों का प्रभाव पड़ रहा है उस पर। फिर है अवस्थिति, जो कृषि कार्य अवस्थिति और वितरण, ये उसका सेकेंड प्रकृति या स्वरूप बता सकते हैं। जैसे कि कृषि कार्य की अवस्थिति और वितरण, तो जो कृषि कार्य है वो एक निश्चित स्थिति वाले क्षेत्र में होता है, जैसे कि उत्पादन की स्थिति। उपजाऊ क्षेत्र में क्या होगा, कृषि कार्य होगा, और जो रेतीली भूमि है इस क्षेत्र में तो कृषि कार्य नहीं कर सकते, या जिस क्षेत्र में अधिक बर्फीली क्षेत्र है जैसे कि उत्तरी ध्रुव, दक्षिणी ध्रुव, वहाँ पर भी कृषि नहीं कर सकते। तो इसलिए इसे कहा गया है कृषि कार्य की अवस्थिति एवं वितरण। तो कृषि कार्य जो है कहाँ पर होता है, जहाँ पर उपजाऊ मिट्टी होती है।
फिर है नेक्स्ट उसकी प्रकृति है कृषि प्रदेश एवं भूमि उपयोग। तो जो कृषि कार्य होता है वो एक निश्चित प्रदेश में किया जाता है, जिसमें उसके लिए उपयुक्त वातावरण हो। और जो भूमि है उसका हर क्षेत्र में अलग अलग प्रयोग करते हैं। किस क्षेत्र, किसी क्षेत्र में क्या करते हैं भूमि का उपयोग, पशुपालन कृषि के क्षेत्र में करते हैं, कहीं पर व्यापारिक कृषि के लिए तो कहीं जीवन यापन के लिए करते हैं। इस प्रकार से भूमि उपयोग क्या है, अलग अलग होता है। चारागाह के लिए उपयोग करेंगे, आवास के लिए उपयोग करते हैं। इस प्रकार कृषि प्रदेश एवं भूमि उपयोग, ये उसकी प्रकृति है। और कुछ क्षेत्र में क्या करते हैं, कृषि कार्य भी करते हैं, निवास भी करते हैं और पशुपालन भी करते हैं। तो ये मिश्रित कृषि के अंतर्गत आ जाता है। इस प्रकार से भूमि उपयोग, भूदृश्य भी क्या है, विभिन्न रूपों में दिखाई पड़ता है। फिर है कृषि तथा कार्यात्मक अन्योन्य क्रिया। ये इसका कृषि भूगोल का एक और प्रकृति या स्वरूप है। इसमें क्या होता है, कृषि कार्य के साथ हम क्या करते हैं, अन्य कार्य भी करते हैं, जैसे कि पशुपालन हो गया, कुक्कुट पालन हो गया, मुर्गी पालन हो गया, ये सभी क्या है, ये कृषि के अंतर्गत ही आता है जो हम उनके साथ करते हैं। फिर है कृषि विकास और नियोजन। तो आप सभी को पता है कि कृषि का विकास जो है निरंतर बढ़ते जा रहा है। पहले क्या होता था, कृषि का उत्पादन जो है बहुत कम हो पाता था और प्राचीन पद्धतियों द्वारा कृषि की जाती थी। अभी क्या हो रहा है, नवीन उन्नत तकनीकों द्वारा कृषि की जा रही है, उत्पादन भी बढ़ रहा है और जो उसके लिए नियोजन की आवश्यकता भी पड़ रही है, क्योंकि जनसंख्या भी बढ़ रहा है। जनसंख्या के साथ क्या हो रहा है, उत्पादन की कमी हो रही है, क्योंकि जनसंख्या अधिक हो रहा है तो जो ज़मीनें हैं उसमें लोग क्या कर रहे हैं, आवास का स्थापन कर रहे हैं, जिससे कृषि भूमि का आकार क्या हो रहा है, छोटा हो रहा है, जिसे हम जोत का आकार छोटा होना कहते हैं। जिससे क्या हो रहा है, जोत का आकार छोटा हो रहा है तो उन्नत तकनीकों का प्रयोग करने में समस्या जा रही है, जैसे हार्वेस्टर वगैरह है तो फसल को क्या करना है, कटाई वगैरह करना है समय में, तो क्या हो जाता है उसमें समस्या वगैरह आती है। तो जोत का आकार छोटा हो रहा है तो उत्पादन भी क्या हो रहा है, छोटा हो, कम होते जा रहा है। इस प्रकार से उसके लिए समस्या के लिए नियोजन की आवश्यकता है। तो कृषि विकास व नियोजन, इस प्रकार से ये जो पांच टॉपिक है ये इसके स्वरूप या प्रकृति को दर्शाता है। यदि आपके पास कोई और टॉपिक है जो उसके स्वरूप को दर्शाए तो आप उसको भी इसमें डाल सकते हैं। तो आज का टॉपिक इतना ही, धन्यवाद।